जय माई की। माई के अनेकों भक्त हैं और उनकी अनेकों तरह की भावना इच्छाएं भी हुआ करती हैं। कुछ साधक यह जानना चाहते हैं, उनका मानना है कि वे तो गृहस्थ हैं, इसलिए बहुत बड़े बड़े अनुष्ठान पुरुषण इत्यादि नहीं कर सकते, बड़े बड़े संख्या के जप एवं बड़े बड़े हवन इत्यादि करने का सामर्थ्य उनका नहीं है। तो फिर क्या कुछ ऐसा प्रयोग भी माई का है जिसके करने से उन्हें मां बगलामुखी की संपूर्ण कृपा भी प्राप्त हो और उनकी जो अभीष्ट इच्छाएं हैं वे भी पूर्ण हो जाएं। तो आइए आज मां बगलामुखी के तर्पण प्रयोगों के संबंध में जानते हैं। इसमें साधक को केवल तर्पण ही करना होता है और तर्पण करने मात्र से ही माई की कृपा भी प्राप्त हो जाती है और इच्छाएं भी पूर्ण होने लगती हैं। सर्वप्रथम साधक को एक शुभ मुहूर्त में प्रातःकालीन कृत्यों को करने के उपरांत पूर्वाभिमुख पीले आसन पर पीले वस्त्रों को धारण करते हुए, उत्तरीय धारण करते हुए बैठना है। अपने दोनों हाथों में कुशा से निर्मित पवित्री को धारण करना है। दाहिने हाथ में जिस पवित्री को धारण करना है वह दो कुशाओं से निर्मित होगी और बाएं हाथ में जिस पवित्री को धारण करेंगे वह तीन कुशाओं से निर्मित की जाएगी। इसके उपरांत उसे तर्पण करने के लिए तीन कुशाओं को लेना है और उन तीन कुशाओं को एक साथ करते हुए उसमें एक ग्रंथि लगाना है, एक चट का निर्माण करना है। यह सब करने के उपरांत विधिवत आचमन करते हुए, स्वस्ति वाचन करते हुए, देश काल इत्यादि का उच्चारण करते हुए जो भी साधक की अपनी इच्छा है, कामना है, उसका उच्चारण करते हुए, अपने नाम गोत्र इत्यादि का उच्चारण करते हुए विधिवत संकल्प करना है, प्रतिज्ञा करनी है। और संकल्प करने के उपरांत फिर साधक को तर्पण जल को तैयार करना है।
तर्पण जल कामना भेद से किस प्रकार से तैयार करना है इसकी चर्चा करूं, इससे पहले यह जान लेना आवश्यक है कि तर्पण जल को तैयार करने के उपरांत आपको उस तर्पण जल में मां बगलामुखी यंत्र की भावना करनी है। मानसिक चिंतन करते हुए, मानसिक परिकल्पना करते हुए, यंत्र की कल्पना करते हुए यंत्र को जल में भावना करनी है और फिर उसी यंत्र का, जिसकी भावना आपने उस जल में की हुई है, उसी यंत्र का विधिवत मां बगलामुखी का पूजन करना है। अब कामना भेद से जो तर्पण जल तैयार किया जाता है उसे भी समझ लेना चाहिए। यदि किसी की इच्छा स्त्री के वशीकरण की है तो उसे जल में हल्दी मिला लेना चाहिए। यदि कोई रोगों से मुक्त होना चाहता है तो उसे नारियल के जल से तर्पण करना चाहिए। यदि किसी की इच्छा लक्ष्मी प्राप्ति की है तो उसे गुड़ के जल से, गाय के दूध से और शहद से, इन तीनों वस्तुओं को मिलाकर के तर्पण करना चाहिए। यदि कोई उच्चाटन करना चाहता है, किसी शत्रु का उच्चाटन यदि करना चाहता है तो उसे दूध, नारियल का जल और आक का फल, अर्थात जो अकौआ जिसका पुष्प भगवान शिव को चढ़ाया जाता है, उस आक के फल को मिश्रित करते हुए जल से तर्पण करना चाहिए। यदि कोई विद्वेषण के निमित्त तर्पण प्रयोग करना चाहता है तो उसे कुएं के जल में आम एवं नीम की पत्ती के रस को मिलाकर के तर्पण करना चाहिए। यदि किसी को अपने शत्रु का स्तंभन करना है, वह शत्रु आंतरिक भी हो सकते हैं और बाह्य भी हो सकते हैं। यदि स्तंभन को साधना है तो हल्दी में सुगंधित द्रव्यों को मिला करके साधक को तर्पण करना चाहिए। यदि पुत्र प्राप्ति की इच्छा है तो सीमंतक पुष्प को जल में मिला करके तर्पण किया जाना चाहिए।
यदि शत्रु से कष्ट है और शत्रु नाश की भावना है तो फिर चिता की भस्म में प्रेत मिट्टी से और प्रेतान्न से, हयारी पत्र रस से, इन सभी को मिला करके जल का तर्पण करना चाहिए। और यदि कोई साधक मां बगलामुखी की कृपा प्राप्ति चाहता है, उनकी करुणा चाहता है, उनका कृपा प्रसाद चाहता है, तो उसे पीत तीर्थोदक अर्थात तीर्थों का जो जल है उसमें थोड़ी सी हल्दी और केसर मिला करके पीत तीर्थोदक से दूध, दही और पुष्पों को, पीले पुष्पों को उस जल में डाल करके फिर तर्पण करना चाहिए। अब यह भी जान लेते हैं कि इस तर्पण की संख्या कितनी होना चाहिए। तो तर्पण की संख्या कम से कम 50,000 तो होनी ही चाहिए। अब आपके मन में यहाँ यह प्रश्न आएगा कि एक दिन में इतनी बड़ी संख्या में तर्पण किस तरह से किया जा सकता है। तो यह एक प्रयोग है, एक अनुष्ठान है। यह आवश्यक नहीं है कि एक ही दिन में पूरा किया जाए। इसके लिए दिनों की संख्या भी निश्चित की जानी चाहिए और तर्पण की भी संख्या निश्चित किया जाना चाहिए, और फिर उतने ही दिनों में उतनी ही तर्पण संख्या के साथ इस प्रयोग को करना चाहिए। तर्पण करने के उपरांत अंत में आपको गुरु तर्पण भी करना चाहिए, अर्थात स्वगुरु, परम गुरु, परमेष्ठी गुरु का तर्पण करना चाहिए। अब यह तर्पण केवल वही साधक कर सकते हैं जो अपनी गुरु परंपरा का ज्ञान रखते हैं, जिन्हें गुरु परंपरा प्राप्त है, अर्थात जो विधिवत दीक्षा प्राप्त हैं, वे ही इस परंपरा का निर्वहन कर सकते हैं, वे ही इस परंपरा से तर्पण करने के योग्य हैं। स्वगुरु, परम गुरु, परमेष्ठी गुरु, गुरुत्रय का तर्पण करने के उपरांत दिव्यौघ, सिद्धौघ और मानवौघ परंपरा से तर्पण करना चाहिए। इस परंपरा का तर्पण करने के उपरांत अंत में माई के चरणों में समर्पित होकर के उनसे यह प्रार्थना करनी चाहिए कि हमने अपनी कामना आपके श्री चरणों में निवेदन कर दी है, अब आपके द्वारा जो भी कुछ कृपा प्रसाद के रूप में, कृपा के रूप में हमें प्राप्त होगा वह हमें स्वीकार होगा, क्योंकि वह आपका प्रसाद है। और इस तरह से माई के चरणों में प्रार्थना करने के उपरांत गुरु चरणों में समर्पित होकर के आशीर्वाद ग्रहण करना चाहिए। यदि आप इस तरह से इन तर्पण प्रयोगों का संपादन करते हैं तो निश्चय ही मां बगलामुखी की कृपा को प्राप्त करते हैं और अपने सभी अभीष्टों को पूर्ण भी कर सकते हैं। जय माई की।